तो हेलो एवरीवन, चलो आज आप लोग को मैं एक चीज बता दूं कि आप लोग के दिमाग में अब 10th के बाद सबसे बड़ा सवाल क्या आ रहा होगा कि करना क्या है दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, आज एक चीज को हम लोग पकड़ लेंगे जो आप लोग के दिमाग में आ रहा होगा, क्यों ना मैं आईआईटीज में इंजीनियरिंग कर लूँ, आईआईटीज से इंजीनियरिंग कर लूँ। तो दोस्तों ये सवाल आप लोग के मन में आ रहा होगा, तो उसे स्टार्ट कैसे करें, उसकी प्रिपरेशन क्या होगी, किस तरीके से हम लोग को प्रिपेयर करना है खुद को ताकि हम लोग अच्छे कॉलेजेस में एडमिशन मिल सके आफ्टर ट्वेल्थ। ठीक है, अभी 10th में होंगे आप, जरूर से जरूर 10th में होंगे। तो दोस्तों अगर आप लोग के दिमाग में ये सवाल आ रहा है तो दोस्तों यस, ये वीडियो आपके लिए है। ओके, तो चलो दोस्तों इस चीज को हम लोग समझेंगे। इस पूरी की पूरी वीडियो में बहुत सारी चीजें आप लोग को बताई चाहिए, क्या प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, किस तरीके से आप लोग को कंटेंट को पढ़ना है और कहाँ से क्या चीजें लेनी है, कौन से बुक्स, क्या क्या मॉक टेस्ट, क्या क्या चीजें होती है जो प्रिपेयर करने में हेल्प करेंगे आपको आईआईटीज के एंट्रेंस एग्जाम को प्रिपेयर करने के लिए। तो वो आज मैं आप लोग को इस वीडियो में सिखाने या फिर बताने वाला हूँ। ठीक है, चलो समझना है इन सारी चीजों को, तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। तो कैसे आप सभी लोग, I hope you are fine. तो मैं स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials पर। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि अभी तक आपने मुझे मेरे इंस्टाग्राम आईडी पे फॉलो नहीं किया हुआ है तो 97 अंडरस्कोर मंसूरी पे आप मुझे सिंपली फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, और फर्दर इन्फॉर्मेशन के मतलब और भी नई नई चीजों के बारे में अगर आप लोग को पता करना है तो आप लोग हमें JR Tutorial Instagram channel पे फॉलो करके वहां पे आप लोग हमसे कनेक्ट हो सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे चीजें हमारी टीम बनी हुई दोस्तों, वहां पर आप लोग को प्रॉपरली टाइम पर आप लोग को चीजें मिलती रहेंगी, जैसे कुछ नोटिफिकेशंस वगैरह वीडियोस के सारी चीजें आप लोग को वहां पर मिल जाएंगी। अब आज की बात करी जाए तो आज हम लोग देखने वाले how to start preparation of JEE after 10th। दसवीं के बाद कैसे शुरुआत की जाए दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर हम लोग थोड़े से ढीले पड़ जाते हैं और हमारा बोलते नहीं कि कंसिस्टेंसी ब्रेक, सब कुछ खराब, फिर बाद में सोचता है अरे थोड़ा लेट हो गया या बहुत लेट हो जाता है। तो ये चीजें, ये सवाल अपने मन में ना आए, ना रह जाए, इसलिए ये बेहतरीन या खूबसूरत सा वीडियो जो मैंने आप लोग के लिए रखा है, पेश किया हुआ, इसे जरा एंड तक देखना। और एक और चीज दोस्तों, कुछ भी डाउट, कुछ भी चीजें रह जाएंगी आपके दिल में, दिमाग में, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बोल देना, ताकि मैं वो डाउट आपका यहाँ पर क्लियर कर दूं। या फिर कुछ भी आप लोगों को कैसे कोई टॉपिक चाहिए कि सर इसके ऊपर वीडियो बना दो, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, हाँ सर इसके ऊपर वीडियो बना दो, तो आप लोग के ही आइडियाज से मैं कुछ अच्छे तरीके से उसको प्रिपेयर करके आप लोग के सामने उस वीडियो को भी रखने की कोशिश कर सकता हूँ। तो चलो सबसे पहला सवाल क्या है, how to start preparation after for JEE after 10th। तो जेईई से अपन कहां कहां पहले जा सकते हैं वो समझ लेते हैं। जेईई जो एग्जाम होता है दोस्तों वो होता है अपना किसके लिए दोस्तों, हम लोग को आईआईटीज में एडमिशन दिलाता है, एनआईटीज में और, और भी बहुत सारे कॉलेजेस से, ट्रिपल I triple IT, ऐसे कॉलेजेस जहां पर होते हैं वहां पे हम लोग को एडमिशन जब भी चाहिए। तो क्यों? क्योंकि इंजीनियरिंग में दोस्तों एडमिशन लेना है बड़े बड़े कॉलेज में, अच्छे अच्छे पैकेजेस चाहिए कि नहीं चाहिए, क्योंकि अपन पढ़ ही क्यों रहे, ताकि हम लोग आगे जाके अच्छे तरीके से कमा सके। अच्छे कॉलेज मिलेंगे तभी तो जाके हम लोग को दोस्तों अच्छे पैकेजेस मिलेंगे, राइट। तो दोस्तों सबसे पहला प्रिपरेशन स्टेप यहाँ से स्टार्ट होगा आफ्टर 10th। 10th में ढीला नहीं पड़ना, अगर 10th में ढीले पड़ गए तो बाकी की लाइफ ढीली पड़ जाएगी। बिल्कुल भी नहीं हारना है, मेहनत जितना मेहनत आपने 10th तक किया उससे थोड़ी ज्यादा मेहनत अब हम लोग इलेवन ट्वेल्थ में करेंगे। इलेवन ट्वेल्थ आप लोग का बोल सकते हैं कॉलेज डिसाइड करता है। एक बार कॉलेज मिल गया सब स्मूथली जाएगा। ठीक है, स्टार्ट करता हूं मैं आज का वीडियो। तो चलो सबसे पहली चीज मैं आप लोगों को बताना चाहूँ, कुछ पॉइंट्स मैं आप लोगों को समझाना चाहूंगा कि करना कैसे, स्टार्ट कैसे करें। तो पॉइंट टू बी नोटेड, पहला point, understand the exam pattern and syllabus. चलो पहले जान लेते हैं कि एग्जाम पैटर्न एंड सिलेबस कैसे आप लोगों को समझना है। ऑनलाइन अगर आप लोग सर्च करेंगे syllabus for JEE after 10th ऐसे करके डालेंगे तो ऐसे भी डालेंगे या फिर सिलेबस फॉर JEE डालेंगे तो भी चल जाएगा। 11 से कुछ टॉपिक एंड 12 का कुछ टॉपिक आप लोग का JEE exam में पूछा जाता है। अब JEE का जो एग्जाम है ना दोस्तों, उसके अंदर एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन मोस्टली पूछे जाते हैं, तो इसके लिए हम लोग को बहुत पढ़ाई करनी पड़ती है। इलेवन ट्वेल्थ का पूरा सिलेबस अलॉन्ग विद कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन जो आप लोग को काम आएंगे, और मोस्टली ये क्वेश्चन आप लोग को ना अगर सीबीएसई बोर्ड का अगर बच्चा है तो बहुत फायदेमंद होता है। अगर इलेवन ट्वेल्थ में अगर कोई बच्चा सीबीएसई बोर्ड में एडमिशन लेता है उसे बहुत फायदेमंद होता है, क्योंकि सीबीएसई दोस्तों स्टेट बोर्ड नहीं होता, वो होता है अपना सेंट्रल बोर्ड। और सेंट्रल बोर्ड जो है दोस्तों वही अपने देखो ना JEE के एग्जाम ऑल ओवर इंडिया होता है, सेंट्रल बोर्ड भी ऑल ओवर इंडिया, तो इस तरीके से सिलेबस थोड़ा बहुत मैच कर जाता है, थोड़ा क्या बहुत सारा सिलेबस मैच कर जाता है। तो आप लोग को वहां से प्रिपेयर करना है। कैसे आप लोग अगर चाहे, अगर ट्राई करें कि सीबीएसई बोर्ड में आपको एडमिशन मिल रहा है तो वहां पे ले, अदरवाइज स्टेट बोर्ड वाले बच्चे भी दोस्तों जे जे डबल ई में अच्छे अच्छे रैंक करते हैं। तो आप प्रिपेयर कैसे करना है, तो सबसे पहले आप लोग को समझना है कि एग्जाम पैटर्न क्या है। अब एग्जाम पैटर्न मतलब क्या, आप लोग एक क्वेश्चन पेपर उठा लो, ऑनलाइन सर्च कर लो, आप लोग को आराम से कोई भी क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा। उसको जरा देखो, ऑनलाइन पीडीएफ्स वगैरह मिल जाएंगे, उसको जरा पलटो, पेजेस देखो कैसे क्वेश्चन आते, किस टाइप के क्वेश्चन थे, हमें पढ़ने की जरूरत क्या है। तो सबसे पहले पैटर्न देखो और सिलेबस देख लो। हम लोग को इलेवेंथ और ट्वेल्थ के कौन कौन से टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है वो पहले समझ लो, और कौन कौन से टॉपिक के ऊपर क्वेश्चन ज्यादा पूछते पहले वो समझ लो। वो समझने के बाद जो जो टॉपिक आ रहे हैं उनके ऊपर भी जान लो, क्योंकि कुछ टॉपिक अपन छोड़ नहीं सकते, इजी टॉपिक है, स्कोरिंग टॉपिक्स होते हैं, वो अगर हम लोग छोड़ देंगे तो खेल खत्म हो जाता है। तो आप लोग को एग्जाम पैटर्न और सिलेबस दोनों भी समझना है। अब सिलेबस समझना तो दो एग्जाम्स होते हैं, पहला होता है मेंस और दूसरा होता है एडवांस। तो सर हम लोग को क्वेश्चन हमारे मन में ये आ रहा है, सर हम लोग को दोनों एग्जाम देने पड़ेंगे क्या? हाँ दोनों देने पड़ेंगे, बट कब मालूम है, जब आपका मेंस क्लियर होगा। अब मेंस में क्या होता है पता है आप लोग को, मेंस में होता है कट ऑफ, ठीक है। कट ऑफ जब आपने पास कर लिया, अगर कट ऑफ आप लोग का अच्छा हो गया, मतलब कट ऑफ के ऊपर आप चले गए, तो आप लोग को एडवांस देने का मौका मिलता है। अगर कट ऑफ क्लियर नहीं कर पाए तो वहां पर आप लोग को क्या मिल, एडवांस देने का मौका बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। अब यहाँ पर चीजें बता दूं, जो कास्ट वाले रहेंगे जैसे कि एस टी एन टी, उन लोगों का कट ऑफ थोड़ा सा कम होता है, मार्क्स थोड़ा सा कम में भी उनका काम चल जाता है। ओबीसी वाले को भी थोड़ा बहुत कम कट ऑफ होता है, लेकिन जो अपने ओपन कास्ट वाले होते हैं, जनरल कास्ट वाले होते हैं, उन लोगों को दोस्तों मेहनत बहुत करनी पड़ती है दोस्तों। अपने कट ऑफ के लिए हम लोग को प्रॉपर एक तरीके से बोल सकते हैं, हम लोग कुछ भी बेनिफिट बेनिफिट नहीं मिलेगा, हम लोग को बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। ओके चलो कोई बात नहीं, चलो आगे बढ़ते हैं। तो मेरे हिसाब से एग्जाम पैटर्न सिलेबस के बारे में आपको पता चल जाएगा, ऑनलाइन सर्च करो, सब कुछ अवेलेबल है। आगे creative create study plan and with goal. अपने को है ना स्टडी प्लान क्रिएट करना पड़ेगा। मान लेते हैं मेरे पास, अब देखो जे डबल ई में चारों सब्जेक्ट नहीं पूछेंगे, पीसीएम भी नहीं पूछता, आप लोग को पीसीएम ही पूछेगा, फिजिक्स केमिस्ट्री एंड मैथ्स। अब इसके लिए कैसे प्रिपेयर करना, तो सबसे पहले स्टडी प्लान रेडी करो। अब मुझे, मेरे पास पूरा का पूरा सिलेबस अवेलेबल है, ठीक है, मैथ्स का भी, फिजिक्स का भी और केमिस्ट्री का भी। तो अब मुझे कौन से चैप्टर पहले कौन सा सब्जेक्ट उठाना है, डे वाइज चैप्टर सब्जेक्ट को डिवाइड कर दो। मान लो कि हफ्ते में छः दिन में पढ़ूंगा, सातवें दिन में क्या करूंगा, रिवाइज करूंगा, छः दिन पढ़ूंगा, सातवें दिन में रिवाइज करूंगा, ये कर सकते हो। या फिर आप लोग सातवें दिन टेस्ट कर सकते हो, कितने चैप्टर्स पढ़े इसका मैं टेस्ट लगा लूंगा। क्योंकि आप लोग है ना, अगर मॉक टेस्ट लेते हो, मॉक टेस्ट के बारे में मैं बताने वाला हूँ, अगर मॉक टेस्ट लेते हो चैप्टर वाइज आप मॉक टेस्ट दे सकते हो, बहुत सारे क्वेश्चन आप लोग को वहाँ पे मिल जाएंगे, बताऊंगा, टेंशन बिल्कुल भी मत लेना। तो सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे दोस्तों, आप लोग स्टडी प्लान रेडी करेंगे। स्टडी प्लान कैसा, हाँ मैं पहले दिन मैथ्स सिर्फ पढ़ूंगा, सिर्फ और सिर्फ मैथ्स, सेकेंड डे फिजिक्स और थर्ड डे केमिस्ट्री, फिर मैथ्स फिजिक्स केमिस्ट्री, इस तरीके से कर सकते हैं। या फिर आप लोग ऐसे कर सकते हैं, पहले दिन सिर्फ मैथ्स पढ़ूंगा, सेकंड डे उसका रिवीजन, थर्ड डे फिर मैथ्स फिजिक्स पढ़ूंगा, फिर रिवीजन, फिर केमिस्ट्री, फिर रिवीजन, ऐसे करके भी आप लोग पढ़ सकते हो। और लास्ट में जो संडे होता है वहां पे आप लोग टेस्ट दे सकते हो, या फिर थोड़ा बहुत चिल will करके भी टेस्ट दे दोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि संडे बहुत आराम होता है। तो ये चीज आप लोग कर सकते हैं। अब बहुत सारे बच्चे सोच रहे हैं कि सर कोटा क्यों ना चला जाऊं। दोस्तों कोटा भी जा सकते हैं, क्योंकि Kota is the hub for JEE बोल सकते हैं। वहां पर आप लोग को प्रॉपरली बहुत सारे क्लासेस मिल जाएंगे, जहां पे आप लोग को स्पेशली जो गाइड किया जाता है JEE और नीट के लिए प्रिपेयर कराया जाता है। अब वहां पर बहुत सारे क्लासेस अवेलेबल है, बहुत सारी चीजें वहां पर अवेलेबल है, लेकिन आप लोग को वहां पर रह कर पढ़ना पड़ता है, ठीक है, और बहुत स्ट्रेस होता है, बहुत लोड होता है, तो आप लोग वो भी ट्राई कर सकते हैं। अदरवाइज आपकी लोकेलिटी में बहुत अच्छे अच्छे क्लासेस होंगे, वो भी ट्राई कर सकते हैं। अगर आप लोग के अंदर खुद में भरोसा है कि मैं ऑनलाइन कोर्सेज लेकर भी पढ़ सकता हूँ, तो उसके बारे में बताऊंगा, तो वो भी आप लोग कर सकते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। Focus on the conceptual understanding. अभी तक 10th तक आपने क्या किया कि कुछ टॉपिक्स आपने रट्टा मार के हटा दिए थे, राइट, है कि नहीं, सबने किया हुआ है। मान लो कोई टॉपिक याद नहीं हो रहा, समझ में नहीं आ रहा, तो अपन रट्टा मार करके रट्टा मारते थे और टॉपिक हटा दिया। इलेवन ट्वेल्थ में ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। दोस्तों प्रिपेयर करना आपको जे डबल ई और समझ लो जे डबल ई के लिए प्रिपेयर कर रहा है, तो कंसेप्चुअल नॉलेज बहुत जरूरी है। हर एक चीज़ का पूरा बेस, मतलब बोल सकते हैं बेसिक आप लोग को जानना बहुत जरूरी है। अगर आप लोग को बेस फंड बोल सकते हैं फाउंडेशन ही नहीं पता होगा तो आप लोग इसके एडवांस लेवल क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर सकते। तो आप लोग को सबसे पहले फाउंडेशन आप लोग का क्लियर करना। फाउंडेशन मतलब बेसिक, बेसिक क्लियर कर सकते हो, बहुत इजी होता है। आप लोग ऑनलाइन कुछ सर्च करोगे, बहुत सारी चीज़ों को सर्च करोगे तो how to clear funda foundation for J double E, तो बहुत सारे वीडियोस आप लोग को प्लेलिस्ट फॉर्म में मिल जाएंगे, उस से आप लोग क्लियर कर सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारे बुक्स अवेलेबल है, उससे आप लोग अपने फाउंडेशन को स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें आप वहाँ से कर सकते हो। तो सबसे पहले आप लोग को क्या करना था, एग्जाम पैटर्न, सिलेबस ले लिया, स्टडी स्टडी प्लान बना लिया और गोल सेट कर लिया। उसके बाद कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग बहुत इंपॉर्टेंट, जो मैंने आप लोगों को बताया। अगर आप लोग रट्टा मार के जाएंगे तो यहाँ पर काम नहीं चलने वाला है। जे डबल ई दोस्तों आप लोग का एप्लीकेशन बेस्ड डालता है क्वेश्चन। अभी एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन सॉल्व करना है तो हम लोग को सबसे पहले इसका फंडामेंटल्स पता होना चाहिए, फाउंडेशन क्लियर होना चाहिए और बेसिक क्लियर होना चाहिए। बेसिक क्लियर है तो आप लोग एडवांस लेवल के क्वेश्चन बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। आगे चलते हैं, यूज क्वालिटी स्टडी मटेरियल। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अगर कहीं से भी हम लोग ने कचरा वचरा पढ़ना चालू कर दे तो कुछ नहीं होने वाला है। कचरा पढ़ोगे तो दोस्तों कचरे जैसे मार्क्स मिलेंगे, ये बिल्कुल भी ध्यान रखना है। तो हम लोग को पढ़ना कैसे है, सिंपल सी बात है, क्वालिटी स्टडी मटेरियल उठा लो।
अब आप लोग को मैं कुछ बुक्स और कुछ चीज़ें मैं आप लोग को आगे रेफर करने वाला जो आप लोग को मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ। जैसे सबसे पहले कुछ कोर्सेज आप लोग को बहुत अच्छे अच्छे कोर्सेज ऑनलाइन मिल जाएंगे, बहुत बेस्ट रेटिंग के साथ मिल जाएंगे। बहुत सारे साइट्स हैं वहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे कोर्सेज अवेलेबल है, आप लोग वहाँ से ऑनलाइन कोर्सेज ले सकते हो। इसके अलावा मैंने पहले ही बताया, इसके अलावा आप लोग अच्छे अच्छे क्लासेज ज्वाइन कर सकते हो जो आप लोग के लोकेलिटी में होंगे, या फिर कहीं अच्छी जगह पर जाकर आप लोग, जैसे मैंने कोटा का एग्जाम्पल दिया हुआ है, पुणे में भी जा सकते हैं, बहुत सारे जगहों पर ये हब है I I T J double E के एग्जाम के लिए। तो वहाँ पर जाके आप लोग क्लासेस लगाकर वहां पर रहकर आप लोग को पीजी में रहकर पढ़ना होगा। मेहनत अगर अगर मुकाम पर पहुंचना दोस्तों, मेहनत यहीं से कर रहे हैं। अगर नहीं चाहते कि आप लोग कुछ हासिल करो तो रुक जाओ, कुछ नहीं करना, घर पे सोते रहना, बिल्कुल भी नहीं करना दोस्तों। मेहनत जरूरी है अगर मंजिल चाहिए तो। तो यहाँ पर हम लोग को कोर्सेज, सॉरी यहाँ पर मुझे कोर्सेज पहले तो समझ लेना कौन से कोर्सेज अगर मैं लगाना चाहता हूँ लगाऊं, अदरवाइज मैं क्या करूँगा दोस्तों, मैं है ना ऑफलाइन क्लासेस लगा लूँगा जो बहुत अच्छे रेटिंग के साथ, मतलब मुझे पता है ये बहुत अच्छे तरीके से सिखा रहे हैं और ये मेरे मुझे बहुत ही ज़्यादा काम आ सकता है, वो कर सकते हैं। तो उसके बाद बुक्स, आप लोग को बुक्स के बारे में बता देता हूँ। तो बुक्स बहुत सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बुक्स जो मैं आप लोग को बता देता हूँ यहाँ पर फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथ्स के लिए अभी बता दूंगा। और नोट्स बहुत सारे ऑनलाइन आप लोग को मिल जाएंगे। नोट्स के बारे में आप लोग जान लो, जो नोट्स होते हैं ना दोस्तों, बहुत काम की चीज़ होती है, वो भी आप लोग को बहुत सारे ऑनलाइन मिल जाएंगे। तो नोट्स प्रिपेयर करना, क्लासेस के भी नोट्स होते हैं और अलग-अलग नोट्स आप लोग को ऑनलाइन भी मिल जाते हैं जे डबल ई के लिए। अब बुक्स के बारे में आप लोग को पहले समझा देता हूँ। तो बुक्स ये रहा यहाँ पर, जैसे कि यहाँ पर देख लेंगे तो आप लोग को फिजिक्स का जो इंपॉर्टेंट बुक है दोस्तों, एच सी वर्मा। बचपन से मैं सुनते आ रहा हूँ H C Verma, H C Verma बहुत जबरदस्त तरीके से वो पढ़ाते हैं। अगर आप लोग उनकी ऑनलाइन वीडियोस भी देखेंगे ना तो भी आप लोग को समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो वहां पर से भी आप लोग क्या कर सकते हो दोस्तों मालूम है, एच सी वर्मा को, एच सी वर्मा के बुक खरीद करके आप लोग इसके लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। दूसरा डीसी पांडे करके एक बहुत ही मस्त बुक है, उसको भी आप लोग ले सकते हैं, डीसी पांडे, उससे भी आप लोग पढ़ सकते हैं। उसके बाद क्या है, हैलिडे, उसके बाद रेसनिक एंड वॉकर, तीनों की एक बुक है। पहले इन दोनों साथ में काम करते थे, लेकिन बाद में क्या हुआ कि एक और बंदा जुड़ गया उनके साथ, तो तीनों की एक, एक स्पेशल बुक आ चुकी है, वहां से भी आप लोग, ये तीन बुक्स आप लोग के लिए बहुत काम की बुक है प्रिपेयर करने के लिए जे डबल ई के लिए। अब इसके अलावा आप लोग को बहुत एक्सपीरियंस टीचर आप लोग कुछ बुक सजेस्ट करेंगे तो आप लोग वो बुक भी पढ़ सकते हैं। मेरे हिसाब से, मेरे रिसर्च के हिसाब से मुझे ये तीन बुक बहुत इंपॉर्टेंट लगी और मैंने इस हिसाब से आप लोग को सजेस्ट कर दी। इसके अलावा आपके कुछ बोल सकते हैं ना बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस टीचर जो उनको पता है कि वो बुक भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग उसे भी रिफर कर सकते हैं। आगे चलते हैं केमिस्ट्री के लिए। केमिस्ट्री के लिए सबसे इंपॉर्टेंट एनसीईआरटी पे फोकस करो। किसके ऊपर? एनसीईआरटी के ऊपर फोकस करो। एनसीईआरटी दोस्तों बहुत काम की चीज़ है, वो आप लोग को हर जगह काम आएगी। तो एनसीईआरटी अच्छे से प्रिपेयर कर लो, आपका काम पहले से आसान हो जाएगा। दूसरा पी भंडार का एक बुक है, पी बहादुर, सॉरी पी बहादुर का एक बुक है, वहां से भी आप लोग इसको प्रिपेयर कर सकते हैं। फिर मैरासिन एंड बॉयड का भी एक बुक है और जेडी ली का एक बुक है, इसको भी आप लोग यहाँ से देख के चारों बुक को आप लोग केमिस्ट्री के अंदर ले सकते हैं। अब ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि केमिस्ट्री दोस्तों बहुत बच्चों को समझ में नहीं आता, इसमें बहुत सारे पार्ट होते हैं, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक और एक और पार्ट होता है जो जनरल पार्ट होता है, उसको भी आप लोग को यहाँ से प्रिपेयर करना, सारी चीजें के ऊपर क्वेश्चन आते हैं। अब उसके बाद बढ़ेंगे मैथमेटिक्स पर। तो मैथमेटिक्स सिंपल सी बात है, एनसीईआरटी के बिना मैथमेटिक्स अधूरा है, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन देखो अपना जो स्टेट बोर्ड का सिलेबस है ना वो भी ना एनसीईआरटी के ऊपर से डिजाइन करा जाता है, ठीक है। लेकिन एनसीईआरटी में बहुत सारे एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन होते हैं जो आप लोग को बहुत हेल्पफुल होंगे, तो एनसीईआरटी क्वेश्चन प्रिपेयर कर लेना।
एम एल खन्ना करके एक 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 ऑथर का बुक है, उसे भी आप लोग कर सकते हैं। I am एरसन का एक बुक है और इसी के साथ साथ एस एल लोनी का एक बुक है। तो इस तरीके से आप लोग इतने चार बुक्स को रिफर कर सकते हैं, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट तो मैं बता रहा हूँ एनसीईआरटी है। एनसीईआरटी सबसे पहले उठा लो। अगर एनसीईआरटी से आप लोग प्रिपेयर करेंगे ना तो साथ ही साथ आप लोग का इलेवन ट्वेल्थ का जो सिलेबस है वो भी प्रिपेयर हो जाएगा, क्योंकि सेम ही बुक होता है, ऑलमोस्ट सेम बुक होता है। तो एनसीईआरटी को प्रिपेयर करेंगे आप लोग और उसी के साथ साथ बाकी सारे बुक्स के ऊपर भी ध्यान देंगे। तो आप लोग को मैंने बुक्स बता दिया, बुक समझ में आ गया। तो यहाँ पे बुक का पार्ट तो मैंने बहुत अच्छे तरीके से आप लोग के लिए क्लियर कर दिया हुआ है। उसी के साथ साथ आप लोग क्या करेंगे दोस्तों, प्रैक्टिस रेगुलरली। अब देखो प्रैक्टिस रेगुलरली मतलब कुछ टॉपिक मैंने पढ़ लिया हुआ है, उसके ऊपर मुझे कुछ क्वेश्चन मतलब सॉल्व करवा लेना है। कुछ क्वेश्चन मैं निकालूंगा, ऑनलाइन सर्च करूंगा, इस टॉपिक के ऊपर क्वेश्चन मिल जाएंगे, या फिर जो मैंने मॉक टेस्ट लगाया उस मॉक टेस्ट में से, मॉक टेस्ट के बारे में भी बताऊंगा, टेंशन मत लो। तो जो मैंने टेस्ट लगाया हुआ है उस टेस्ट में से मैं कुछ उस टॉपिक के ऊपर कुछ क्वेश्चन सर्च करके उसे सॉल्व करने की कोशिश करूंगा और रेगुलर प्रैक्टिस करूंगा। मान लो कि आज मैंने मैथ्स का किया तो कल मैं फिजिक्स का करूंगा और रेगुलरली करूंगा, तब जाके मेरा फंडा बोल सकते हैं मेरी जो चीजें, मेरा जो कंसेप्ट बहुत स्ट्रांग बनेगा। रेगुलरली करेंगे तो अच्छा, अदरवाइज आप लोग का सब कुछ कच्चा है, ठीक है। तो इस चीज पे ध्यान दें, रेगुलरली करना है अपने को क्या प्रैक्टिस। अब एक और चीज है, फोर आर होते हैं, वैसे यहाँ पर टू are का बहुत फंडा, मतलब फोर आर जैसे बहुत ही इंपॉर्टेंट आर होते हैं in the terms of study, वैसे दो आर मैंने उसमें से उठा लिए। कौन कौन से भाई दोस्तों, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज है आप लोग का ये रिव्यू और दूसरा रिवाइज। रिव्यू मतलब क्या, जो आपने पढ़ा उसे देखना बहुत जरूरी है। मतलब आपने जो पढ़ लिया है उसको एक बार जरूर देखना, क्योंकि मैंने आज पढ़ लिया और शाम में मैंने इसको देखा ही नहीं, ऐसे रख दिया तो वो गलत हो जाएगा। तो रिव्यू करना बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा रिवाइज। रिवाइज मतलब कि जो पढ़े हुए टॉपिक है उसको रिकॉल करो, बार बार मन में याद करो कि हाँ मैंने ये पढ़ा था, इसके अंदर ये पढ़ा था, ये सारी चीजों को मुझे ऐसे याद रखना है। तो इस तरीके से आप लोग रिव्यू और रिवाइज करना। अब ये तो बहुत ही चीजें थी जो आप लोग को याद रखनी है, लेकिन इसके अलावा जो मैंने आप लोग को अभी जस्ट बताया, आप लोग को मॉक टेस्ट लगाना है। तो मॉक टेस्ट कहाँ मिलेंगे दोस्तों, तो मॉक टेस्ट के बारे में भी आप लोग को मैं बता दूं, मॉक टेस्ट होता क्या है, पहले कोई 10th के बच्चों को पता भी नहीं होगा। मॉक टेस्ट ऐसा टेस्ट होता है जो आप लोग है ना, अभी मान लो JEE के एग्जाम देने जा रहे हो तो उसमें किस तरीके के क्वेश्चन आएंगे वो आप लोग को टाइमर के साथ आप लोग को अवेलेबल हो जाएगा आप लोग के लैपटॉप पे, आप लोग के फोन पे। तो वहां से आप लोग मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट लगाकर आप लोग प्रैक्टिस करके एग्जाम दे सकते हैं कुछ कोई भी टॉपिक का। यहाँ पर मैं आप लोगों को मॉक टेस्ट के बारे में बता देता हूँ, बहुत सारे साइट्स हैं, इसके अलावा भी बहुत है, लेकिन मैं यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट, एलन, एलन मुझे पर्सनली क्यों पसंद है, क्योंकि मेरे एक फ्रेंड का कजिन, उसके साथ मैं एक दिन बैठा था, उससे बात होते होते हम लोग को पता चला था कि हाँ भाई एलन का, उसने एलन ज्वाइन किया, उसने मुझे दिया था अपना फोन, उसमें मैं उसका टेस्ट देखकर देखा था, बहुत अच्छा टेस्ट लगा मुझे। तो एलन बहुत अच्छा एक तरीके से टेस्ट साबित हो सकता है। एक रेजोनेंस का एक बहुत अच्छे टेस्ट आते हैं, उसको भी आप लोग फॉलो कर सकते हैं। पीडब्ल्यू सबको पता है, फिर आकाश का भी बहुत अच्छा होता है, और एफ डबल I T, ये आई I T है, एफ डबल I T मतलब I I T and J double E. ये इस तरीके से आप लोग को इसका भी आप लोग को मॉक टेस्ट बहुत काम आ सकता है। तो कोई भी एक मॉक टेस्ट लगा लो, सारे लगाने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। सबसे अच्छा ये और ये और ये तीनों में से कोई एक लगा लो तो भी चल जाएगा, कोई भी एक एक लगा लो दोस्तों, आप लोगों को बहुत हेल्पफुल होगा ड्यूरिंग your exam preparation में, बहुत ज्यादा हेल्पफुल हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर की चीजें बहुत सिंपल हो गई। अब इसमें से आप लोग अगर कोई अगर डाउट है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं कि हाँ सर मैंने मॉक टेस्ट तो लगा लूंगा, लेकिन चार्जेस दोस्तों चार्जेस तो पे करने पड़ेंगे। इसके चार्जेस रहते कुछ बहुत ज़्यादा चार्जेस नहीं रहते, लेकिन दोस्तों प्रिपेयर करना है तो कुछ तो पे करना पड़ेगा, नहीं करना पड़ेगा तो वो आप लोग को यहाँ पर करना पड़ सकता है। अब इसमें मेरा कुछ नहीं है दोस्तों, लेकिन ये साइट्स वाले आप लोग को चार्ज करेंगे, उस पर आप लोग को ध्यान देना। चलो मॉक टेस्ट के बारे में मैंने आप लोग को बता दिया। अब मॉक टेस्ट देने के बाद है ना आप लोग को एक चीज़ समझ में आएगी, आप लोग का रिजल्ट। अभी कभी भी अपन टेस्ट देते तो उसमें मार्क्स मिलता है कि नहीं मिलता, तो मॉक टेस्ट तुरंत आप लोग को मार्क्स दे देगा विद एनालिसिस। आप लोगों को बताएगा हाँ दस, आपने मान लो कि बीस क्वेश्चन दिए, बीस क्वेश्चन में अलग अलग टॉपिक्स थे, पूरा प्रिपरेशन की बात की बात कर रहा हूँ। अब मान लो कि कुछ टॉपिक्स आप लोग ने दिए, अब मान लो कि उसके ऊपर क्वेश्चन आ गया, कुछ क्वेश्चन तो आप लोग बहुत अच्छे तरीके से अटेम्प्ट कर लोगे क्योंकि आपने पढ़ा हुआ है। उसके बाद क्या होगा, कुछ क्वेश्चन आप, क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट नहीं कर पाओगे, तब क्या होगा, उस वक्त आप लोग को समझ में आया कि हाँ भाई ये मेरा टॉपिक वीक है, तो वो आप लोग को एनालिसिस पार्ट में आप लोग को उस पर गौर करना है, और जो टॉपिक आपका वीक है उसको पकड़ लेना, उसके ऊपर मेहनत करना। समझ में आ रहा मैं क्या कह रहा हूँ, तो उसके ऊपर मेहनत करनी है और आप लोग को ऑब्वियसली डेफिनेटली आप लोग का रिजल्ट एकदम पॉजिटिव और बेस्ट मिलेगा। याद रखना अपनी गलतियों को सुधारना बहुत अच्छी बात होती है, चाहे तो वो लाइफ हो चाहे वो एग्जाम हो, हर जगह अपनी गलती से सीखो, उसे प्रिपेयर, उसे क्या बोल सकते हैं, परफेक्ट करो और प्रिपेयर करो अपने आप को अपना बेटर वर्जन बनाने के लिए, ताकि लास्ट टाइम जैसा जो मैं था, जो लास्ट वर्जन मेरा था वो अपडेट होकर नया वर्जन बन जाना चाहिए। ये था आप लोग का, इस तरीके से आप लोग अपने आप को एनालाइज कर सकते हो। एनालिसिस के बाद क्या करना है दोस्तों, अब देखो एनालाइज तो कर लेंगे, लेकिन दोस्तों क्या होता है कि हमारी एनर्जी ना कुछ दिनों में डाउन हो जाती है। मान लो कि दस दिन मैंने मेहनत करी और उसके बाद में पड़ गया ठंडा, बिल्कुल भी नहीं है ऐसा, बिल्कुल भी नहीं करना है। अपने को स्टार्टिंग से एंड तक की मेहनत बरकरार रखनी है, कंसिस्टेंट रहना है और बिल्कुल भी एनर्जी और अपना होप लूज नहीं करना है, मेहनत करते रहना है और इसके हिसाब से आप लोग आप लोग का रिजल्ट पॉजिटिव देखोगे। तो कंसिस्टेंट रहना है और क्या रहना है, कमिटेड, मतलब कि मुझे भाई हासिल करना ही है, मतलब करना है, बिल्कुल भी अपने जो वर्ड्स थे उसे लूज नहीं करना, उससे पीछे बिल्कुल भी नहीं हटना। उसके बाद एक और चीज़, बहुत अच्छी चीज़ जो मैं यहाँ पर लिखी है दोस्तों, हम लोग पढ़ाई के चक्कर में अपने सेहत, अपनी हेल्थ का ध्यान रखना भूल जाते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आप लोग का हेल्थ है दोस्तों। जब जब दोस्तों जान है तभी तो जहान है। और एक और चीज़ जो हेल्थ is wealth, ऐसे करके बहुत सारे आप लोग को कोट्स मिल जाएंगे, तो उसी उसी तरीके से आप लोग को अपने हेल्थ पर बहुत ज़्यादा ध्यान देना, क्योंकि दोस्तों अगर हेल्थ ही नहीं रहेगी तो प्रिपरेशन कैसा होगा। तो अच्छा खाओ, एक्सरसाइज करो, वॉकिंग करो और प्रिपेयर करो अपने आप को एग्जाम के लिए। ये बहुत सही चीज़ कही है। उसके बाद स्टे पॉजिटिव।
एंड कॉन्फिडेंट, पॉजिटिव रहना बहुत जरूरी है। अगर आप लोग के माइंड में नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं बार बार तो फिर गड़बड़ है दोस्त, आप लोग को अपने माइंड से उस नेगेटिव थॉट को निकालने की जरूरत है। नेगेटिव थॉट्स आप लोग कभी आगे बढ़ने नहीं देंगे, आप लोग को नीचे ही गिराते जाएंगे, गिराते जाएंगे, गिराते जाएंगे, ठीक है। और पॉजिटिव, पॉजिटिव थॉट्स जो होते हैं वो आप लोग को स्टेप वाइज ऊपर लेके जाने चाहते हैं। तो मैं चाहता हूं कि आप लोग अपने मा-, मन में पॉजिटिव थॉट्स बढ़े, नेगेटिव थॉट्स को निकालें और आगे बढ़े, ठीक है। और स-, और यहाँ पर कॉन्फिडेंट रहना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग थोड़े से भी लूज पड़ गए हैं, कॉन्फिडेंस आपका लूज हो रहा है तो दिक्कत की बात है। तो यहाँ पर आप लोग को हमेशा कॉन्फिडेंस बनाए रखना है, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने आप लोग को स्टार्ट से एंड तक किस तरीके से आप लोग को JEE को प्रिपेयर करना है वो मैंने आप लोग को गाइड कर दिया। अब इसके अलावा इसमें कोई डाउट रहेगा तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए। इस टॉपिक के अलावा आप लोगों को कुछ, अ, नए टॉपिक चाहिए तो वो भी कमेंट करके आप लोग मुझे बता सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों सारी चीज़ें मैंने आप लोग को एक्सप्लेन करी। अब मेहनत करनी ही बाकी बारी आपकी है, हम आपके साथ हमेशा खड़े हैं। तो आप लोग को मैंने पहले ही बताया, आप लोग आपके जितने भी डाउट्स मेरे से इंस्टाग्राम पे शेयर कर सकते हैं, कमेंट सेक्शन में आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे ऐसे किसी वीडियो में। तब तक के लिए क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है। तब तक के लिए stay tune and good bye.